अभी इस तरफ रामपुर से आते आते मंदाकिनी नदी के किनारे किनारे बहुत सुंदर सुंदर दृश्य दिखाई दे रहे हैं। और ये देखिए मंदाकिनी नदी के किनारे किनारे सड़क जा रही है और ये सामने झूला पुल एक दिखाई दे रहा है। तो वहाँ पर मेरे ख्याल से कोई यहाँ स्थानीय शमशान घाट भी होगा जहाँ पर किन्हीं का दाह संस्कार भी किया जा रहा है। और मेरे यहाँ पर रुकने की मुख्य वजह ये है, देखिए एक बहुत ही सुंदर जलप्रपात यहाँ पर दिखाई दिया है सड़क के किनारे। हालांकि अब ये मंदाकिनी वैली में आम है, ये सड़क के पास से है, ये देखिए बिल्कुल सड़क में है ये, एकदम मुख्य सड़क पर। लेकिन जब आप गाड़ी पर होते हैं तो ये देखिए जैसे गाड़ियाँ यहाँ लगातार जा रही हैं, यहाँ से निकलती हैं, ये देखिए स्पीड देखिए गाड़ी वालों की, तो इनकी ओर ध्यान नहीं जाता कि इतनी खूबसूरत जगह भी यहाँ पर हैं। देखिए बहुत खूबसूरत झरना, अभी तक जो मैं आया हूँ इतने सफ़र में तो ये पहला झरना है और इससे छोटी छोटी बूंदें भी आ रही हैं यहाँ पर। लेकिन जो ये तेज़ ज़िंदगी है, जो ये स्पीड वाली जो लाइफ है, इसमें फिर हमारे पास समय नहीं रहता इन चीज़ों को देखने के लिए। तो ये मैं पहुँच गया हूँ गंगतल, एक गांव दिखाई दे रहा है, बोर्ड है, और यहाँ काफ़ी सारी ये वाहन इकट्ठा हुए हैं। तो जो मैंने अभी आपको दिखाया था कि यहाँ पर ये स्थानीय शमशान एक होगा यहाँ पर, तो वहाँ किसी का शायद दाह संस्कार आज हो रहा है और यहीं पर ये इसी वजह से इतनी ज़्यादा भीड़ यहाँ पर लग रही है गाड़ियों की, क्योंकि दूर से दिखाई दे रहे थे लोग बाग। ये जो झूला पुल है, उस झूला पुल के पास, इस झूला पुल के इस तरफ, मंदाकिनी नदी के इस तरफ दाह संस्कार होता हुआ किसी व्यक्ति का दिखाई दे रहा था। तो भगवान उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे। ये अभी मैं अगस्त मुनि जो नगर पंचायत का बोर्ड था उससे चलता हुआ लगभग 1 किलोमीटर आ गया हूँ और अभी ये बाज़ार शुरू नहीं हुआ है अगस्त मुनि का। अभी मुझे लगता है इसमें समय लगेगा, क्योंकि ये अगस्त मुनि का बाज़ार भी ऐसे सड़क के बिल्कुल साथ साथ ही है, ऐसे ऊपर नीचे है नहीं, तो काफ़ी लंबे क्षेत्र में फैला हुआ है। और मैं इस स्कूल को देख करके रुक गया था। देखिए स्कूल में कितनी सुंदर माँ सरस्वती की तस्वीर बनी हुई है और एक साइकिल सवार भी आ रहे हैं, इनसे मैं बात करने की कोशिश करता हूँ ज़रा, ये कहाँ से आ रहे हैं और कैसे कैसे आ रहे हैं। जय हो जय हो जय हो परमेश्वर। वाह, देखिए इटावा से पूरा भारत, हर हर महादेव भारत भ्रमण 12 ज्योतिर्लिंग दर्शन यात्रा इटावा से पूरा भारत। तो प्रभु अभी कहाँ से आना हो रहा है? अभी
से आए हैं और कहाँ से आएंगे इधर?
अच्छा, केदारनाथ से। अच्छा, नहीं तो आज रात में कहाँ रुके थे?
आज रात में रुका था गुप्त काशी।
अच्छा, गुप्त काशी। अच्छा, तो अभी यहाँ से कहाँ का है?
बद्रीनाथ।
बद्रीनाथ। अच्छा, देखिए महाराज भी यात्रा करके, तो कितने दिन हो गए हैं भगवान?
हमको घर से निकले हुए हो गए 1 महीना 16 दिन।
घर से निकले हुए 1 महीना 16 दिन हो गए। देखिए, इटावा के रहने वाले हैं।
हाँ जी,
अच्छा, तो पहली बार कर रहे हैं या पहले भी करते हैं?
ये दूसरा यात्रा है हमारा।
ये दूसरा है। अरे वाह। तो नगर पंचायत अगस्त मुनि के बोर्ड के थोड़ी सी दूर जाने पर ये सिल्ली का बोर्ड लगा हुआ है, तो हो सकता है ये सिल्ली गांव होता हो और अब तो शायद ये अगस्त मुनि से मिल गया होगा। और यहाँ पर ये सड़क के दूसरी तरफ देखिए बहुत सुंदर एक मंदिर दिखाई दे रहा है और उसके आसपास पीपल के पेड़ भी हैं। तो इससे लगता है कि यहाँ पर ये जगह तो गर्म होगी, क्योंकि घाटी की जगह है तो ये गर्म ही रहती हैं, इसीलिए यहाँ पीपल होना स्वाभाविक है। और इस तरफ को हमने जाना है और इसी तरफ अभी आगे अगस्त मुनि मिलेगा। ये अभी मैं रामपुर के करीब पहुंच गया हूँ। रामपुर ही है बल्कि, करीब क्या रामपुर, इस तरफ से आ करके। तो मुझे अभी आते समय एक ये पुल दिखाई दिया है। ये देखिए ये पुल है। तो इस पुल को देख करके मुझे एक दरअसल चीज़ याद आई कि मैं ये दिखाना चाह रहा था। देखिए मेन चीज़ ये देखिए, ये एक स्मृति चिन्ह किस्म का है ये, कि जब इस पुल का उद्घाटन हुआ होगा, जबकि इस पुल का उद्घाटन हुए अभी बहुत ज़्यादा समय भी नहीं हुआ है। ये है 9/10/2006 को उद्घाटन किया गया है इसका। तो देखिए उद्घाटन भी किसके द्वारा किया गया है, डांगी सेतु का लोकार्पण महानिदेशक सीमा सड़क संगठन लेफ्टिनेंट जनरल KS Rao Shaurya Chakra सेना मेडल के कर कमलों के द्वारा। तो मैं ये वाले इस तरह के जो है ना, ये टूटे फूटे बोर्ड ये सब, और ये देखिए ये नेपाली आदमी देखिए कितनी मेहनत से काम कर रहे हैं। ये इन लोगों का जो एक एक पैसा है, एक एक रुपया कितनी मेहनत का है। देखिए कितना घर से दूर आकर के ये लोग अपना काम कर रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए। तो मैं ये बताना चाह रहा था यहाँ पर, ये थोड़ा सा भटकाव हो गया विषय से, कि ये ज़्यादा ना नाम वाम के चक्कर में ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। देखिए इतने बड़े जब ये महानिदेशक महोदय यहाँ आए होंगे तो कितना तामझाम हुआ होगा और इस पुल का उद्घाटन हुआ होगा। और ऐसा ही मुझे 2-3 जगह, ये तीसरी जगह दिख गया और यहाँ पर थोड़ा भीड़ भाड़ भी नहीं थी। जैसे यही चीज़ मुझे कीर्ति नगर वाले पुल में भी लग रही थी। कीर्ति नगर वाला जो पुल है वो भी काफ़ी बड़ा पुल है, महत्वपूर्ण पुल है उस क्षेत्र का।
और वहाँ पर भी ऐसे ही एक बोर्ड लगा हुआ है, बोर्ड कहेंगे या जो भी इसको कहते हो, ये देखिए। और उसकी भी स्थिति इतनी बुरी थी, उसके नीचे किसी ने कॉबलर शॉप तरह की लगा रखी थी। और वहाँ पर जो लोग, मतलब उसमें तो कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा था कि किसने, हाँ ऐसा ही देखने में अंदाज़ आ रहा था कि किसी बहुत बड़े अधिकारी का, जैसे शौर्य चक्र विजेता इस तरह का, उनके द्वारा ये इसका उद्घाटन किया गया है। तो मतलब ये नाम वाम ये पता नहीं और जगह भी शायद होता हो और देशों में भी इसकी, लेकिन भारत में तो इसका प्रचलन बहुत ज़्यादा है। लेकिन थोड़े दिनों के बाद कोई याद नहीं रखता। अभी मान लीजिए अगर ये टूट करके गिर जाए तो BRO के भी अधिकारियों को या किसी कर्मचारी को भी ये पता नहीं होगा कि ये किसने इसका उद्घाटन किया होता, तो फिर ये औचित्यहीन हो जाता है। तो ये दुनिया ऐसे ही चलती है और इसमें कितने कितने बड़े बड़े शहंशाह आए और चले गए। तो ये देखिए अभी हर जगह पैदल यात्रा में यही एक थोड़ा सा आनंद है कि आपको हर एक चीज़ों के देखिए दर्शन होते हैं। ये नेपाली लोग यहाँ पर आकर के काम कर रहे हैं और इतनी मेहनत से काम कर रहे हैं, अपना देश छोड़ करके इतना भारी वजन लेकर के जा रहे हैं और ये दिन भर यही करते रहेंगे, दिन भर इनका यही काम है। देखिए कितनी मेहनत का पैसा है इनका, बहुत ही मेहनत। और ये भी भाई साहब ये नेपाल के हैं, नेपाल सुरखेत के रहने वाले। इनसे भी ऐसे अचानक मुलाकात हो गई, बहुत अच्छे आदमी लगे ये। और इनको देख के लगे नहीं रहा था कि ये नेपाल के हैं, बहुत बढ़िया जानकार आदमी हैं। तो आज आप रेस्ट में क्यों हो?
नहीं, मैं थोड़ा इधर रहते हैं ना, थोड़ा आगे, ये क्या बोलते हैं, सिल्ली में, यहाँ से आगे सिल्ली लाने ला।
अच्छा, मतलब ये गंगा जी के पार इसी तरफ सिल्ली।
ना ना, यही यही रोड से आगे सिल्ली है, हाँ बाजार लगेगा थोड़ा थोड़ा मेरे आगे तक जाना है, वैसे कोई आदमी रहते हैं ना, उससे मिलना है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो हाँ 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 हाँ, अच्छा
नहीं तो थोड़ा आगे जाना है।
अच्छा। तो ये जो पत्थर निकाल करके लेकर के जा रहे हैं, ये कहाँ लेकर के जा रहे हैं ये?
ये पूरा मकानों के नीचे यही तो पड़ता है,
हाँ हाँ हाँ, तो ये कहाँ से निकाल रहे हैं यहाँ से?
ये गंगा जी से वहाँ से तोड़ के ला रहे हो कोई घोड़े में।
अच्छा, गंगा जी से निकाल रहे हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ये खुद तोड़ेंगे?
हाँ, खुद तोड़ने वाला नीचे होगा ना ये।
वो भी नेपाल का ही है टीम?
हाँ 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 हाँ।
तो इसका मतलब यहाँ नेपालियों की संख्या बहुत ज़्यादा है।
क्या बहुत नेपाली बिना तो यहाँ लगभग टट्टी करना भी मुश्किल है यहाँ का लोगों को।
अच्छा अच्छा, नेपाली के बिना खेती करना भी मुश्किल है।
टट्टी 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 करनी भी मुश्किल है।
अच्छा, टट्टी करना।
घर में गैस चूल्हा
ये देख लीजिए महाराज, नेपालियों के बिना टट्टी करना भी मुश्किल है, इतना आलसी हो गया यहाँ का आदमी। देखिए
हो गया वो उनको घर में सिलेंडर चूल्हा तक नहीं ले पा रहे हैं तो और क्या कर सकते हैं यहाँ का, है कि नहीं?
सही सही बात है। देखिए कितनी अच्छी गहरी बात इन्होंने कह दी कि हाँ
ये तो यात्रा, हाँ, ये तो यात्रा लाइन है ना, सब ये लोग खा रहे हैं, नहीं तो ये भूखा मरने का ये दृष्टि नहीं है। देखो ना खेती हो रही है ना कुछ हो रही है, क्या है, पहाड़ ही पहाड़ है खाली।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ,
ये तो यात्री का भर में सब ये बैठे हुए हैं भाई, रास्ता में आएंगे कमाएंगे, यही है।
वाह। देखिए इन्होंने कितनी गहरी बात कह दी कि देखिए आप गैस सिलेंडर भी, अपना चूल्हा भी नहीं जला पा रहे हैं, सिर्फ यात्रा के भरोसे चल रहे हैं जब तक भगवान भोलेनाथ की कृपा है आप पर।
यही है उत्तराखंड की हालत, यही है।
तो उत्तराखंड की हालत यही है बता रहे हैं। और ये बहुत लंबे समय से, कितना साल हो गया आपको उत्तराखंड में?
तो लगभग 30 साल हो गया होगा, 30 साल हो गया।
30 साल हो गया। देखिए छोटे से आगे थे ये सुर्खेत से।
छोटे से आ गया था ना मैं, आते जाते मतलब आते जाते तो है, अभी 30 साल तो हो ही गया है।
हाँ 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 हाँ, वाह। देखिए तो कितना इनके अंदर गहरे विचार हैं, कितनी अच्छी बात इन्होंने कह दी कि उत्तराखंड का हाल बुरा है क्योंकि लोग मेहनत नहीं करते हैं और आलसी इतने हो गए हैं।
हाँ यही है।
हर एक मतलब आपको पत्थर अपने घर में तोड़ने के लिए, गैस सिलेंडर के लिए, हर एक, जब इन्होंने इतनी बड़ी बात कह दी कि अब उसे बार बार क्या दोहराएं। <laughs> चलिए ठीक है भाई साहब, है ओके जी।
धन्यवाद।
आप देख रहे हैं Mannu ki Motor. चैनल को करें सब्सक्राइब। सबसे पहले वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। Thank you.